स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। PLW Patiala की तरफ से ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी निकाली गई थी, जिसके की जो ऑनलाइन फॉर्म है वो फिलअप किए गए थे 9 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक। एंड उसके बाद एक बार डेट आपकी बढ़ाई गई थी 10 नवंबर 2023 तक फीस सबमिट करने के लिए। तो जिन भी कैंडिडेट्स ने यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किया था, दो सौ पंचानवे पोस्ट की अप्रेंटिसशिप थी। फाइनली यहाँ पे पहली जो प्रोविजनल लिस्ट है वो जारी की जा चुकी है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात है, PLW Patiala का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है वो आपको वहाँ जाके नहीं कराना होता, वो मेल के माध्यम से कराया जाता है। एंड अगर सभी अप्रेंटिसशिप में ऐसा होने लगे तो कैंडिडेट्स को काफ़ी आसानी हो जाए यहाँ पे, क्योंकि डीवी के लिए कई बार उन्हें दूर दूर तक ट्रेन ये वो ट्रैवल सब करना पड़ता है, एक दो दिन उन्हें भटकना पड़ता है। तो आइए देखते हैं यहाँ पे मेरिट लिस्ट, साथ ही साथ कट ऑफ भी जारी किया गया, सारी डिटेल देखेंगे। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। एंड साथ में ऐसी सभी अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए Tech Study ITI के टेलीग्राम चैनल पे भी जुड़ जाइएगा। डिस्क्रिप्शन में हमने सभी तरह की लिंक आपको दे दी है। Tech Study ITI का मोबाइल एप्लीकेशन भी आ चुका है, अलग अलग तरीके की वहाँ पे आपको तैयारी कराई जाएगी, तो उसे भी आप लोग प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। साथ में कई सारी परमानेंट जॉब और अप्रेंटिसशिप की वैकेंसीज आई हैं, जिन्हें हमने चैनल पे अपडेट कर दिया, टेलीग्राम पे भी अपडेट कर दिया। देख के जिसमें भी आप एलिजिबल हैं लास्ट डेट से पहले उन्हें अप्लाई ज़रूर कर दीजिएगा। ये है यहाँ पे मेरिट लिस्ट PLW Patiala की आप देख सकते हैं। एंड इसमें आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे कराना है, तो आपको पीडीएफ फाइल बना के जो ईमेल एड्रेस दिया उस पर 6 जनवरी 2024 से पहले मेल सेंड कर देना है। अगर 6 जनवरी 2024 के बाद आप भेजते हैं तो उस पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। मेल आईडी क्या है देखिए, A P O one P L W at the rate Gmail dot com, A P O one P L W at the rate Gmail dot com, इस पर आपको मेल करना है। एंड सभी डॉक्यूमेंट्स को इसी सीक्वेंस में एक पीडीएफ फाइल में बनाना है। तो कैसे आप पीडीएफ फाइल में बनाएंगे, देखिए एक एप्लीकेशन होता है प्ले स्टोर से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट का ये लेंस, ठीक है। उसमें आप क्या करेंगे, सबसे पहले इसका फ़ोटो, नेक्स्ट इसका फ़ोटो, इसका फ़ोटो, ऐसे खींच के सीक्वेंस में आप एक पीडीएफ फाइल बना सकते हैं। उसको एक नाम दे दीजिएगा एंड उसके बाद आप वहाँ पे किस पे, जो Official website है इस पे आपको क्या करना है, भेज देना है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल है मेल करना। अगर आप में इसमें भी दिक्कत हो रही तो आप कहें तो इस पर भी हम एक वीडियो आप सबके लिए बना देंगे सेपरेट कि कैसे आप मोबाइल फ़ोन से स्टेप बाय स्टेप ये सारा प्रोसेस कर सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट आपको क्या क्या भेजना, देखिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म का प्रिंट आउट जो आपने फॉर्म भरा है, अगर आपकी कोई फ़ीस लगी तो उसकी रिसिप्ट, नेक्स्ट आप सभी डॉक्यूमेंट जैसे टेंथ का, आईटीआई का एंड कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है। अगला है जो आपने अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन किया उसका प्रिंट आउट यानी उसकी प्रोफाइल का फ़ोटो। नेक्स्ट है एक मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आपको बनवाना होगा सरकारी अस्पताल जो होता है वहाँ से, इसका भी फॉर्मेट दिया हुआ है नोटिफिकेशन में, अगर आपके पास नहीं है टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा या एक मेल कर दीजिएगा, हम आपको भेज देंगे। वो भी आपको बनवा के स्कैन करके साथ में भेजना है, ठीक है। अब यहाँ नीचे देख लेते हैं जो आप सबका जारी किया गया कट ऑफ। जैसे सबसे पहले यहाँ देखिए इलेक्ट्रीशियन की अगर बात करें, ये इलेक्ट्रीशियन की मेरिट लिस्ट है। टोटल यहाँ पे 140 सीट थी, ठीक है, 140 सीट की यहाँ वैकेंसी निकाली गई थी इलेक्ट्रीशियन में। एंड लगभग यहाँ जो सिलेक्ट हुए कैंडिडेट्स 1.5 टाइम कैंडिडेट्स को लगभग यहाँ पे बुलाया गया। तो इसमें इलेक्ट्रीशियन में अगर आप देखें यहाँ तो लगभग 211 कैंडिडेट्स आपको यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन में शॉर्ट लिस्टेड दिखेंगे, ठीक है। इलेक्ट्रीशियन में टोटल कैंडिडेट्स हैं 211, राइट, 211 कैंडिडेट्स आप देखिए शॉर्ट लिस्टेड हैं। एंड अगर यहाँ पे कट ऑफ देखें तो कट ऑफ PLW में क्योंकि वैकेंसी कम रहती है, कट ऑफ थोड़ा सा यहाँ पे हायर साइड जाता है। आप जैसे देखिए एवरेज यहाँ पे ITI और हाई स्कूल का कितना गया है, 95.8% गया है। ओबीसी कैंडिडेट हैं, सेलेक्टेड एज ए अनरिजर्व यानी जनरल कैंडिडेट्स में हुए हैं। तो ओबीसी एससी एसटी का अगर परसेंटेज अच्छा होता है तो अनरिजर्व कैटेगरी ऐसी होती है कि इसमें सभी फाइट कर सकते हैं। एंड इसी के साथ आप देखेंगे नेक्स्ट है 95.49 पे अनरिजर्व में सेलेक्ट हुए हैं फिरोज जी हैं। इसी तरह से आप नीचे देखेंगे तो अगर लास्ट यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन का कट ऑफ देखें, जो लास्ट कैंडिडेट्स हैं एसटी कैटेगरी से, उनका 82.66 है, जबकि वो एक्स सर्विस मैन कोटे में भी हैं, तब ये हाल है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं कट ऑफ थोड़ा हायर साइड है। इसके बाद मैकेनिक डीजल की टोटल यहाँ पे 40 पोस्ट थी, इसमें भी लगभग आपके 1.5 टाइम ही कैंडिडेट सेलेक्ट हुए होंगे, तो अप्रॉक्स 60 कैंडिडेट्स होने चाहिए। देखिए 61 कैंडिडेट्स यहाँ पे हैं टोटल। इसमें भी आपका कट ऑफ अगर देखें तो 80 के ऊपर ही आपको लगभग लगभग देखने को मिलेगा। सिर्फ कुछ रिजर्व कैटेगरी जैसे PWD या एक्स सर्विसमैन हो उसमें आपको भले कम दिख जाए, नहीं तो 90 से लेके 80 से लेके 90 के बीच में आपको कट ऑफ दिख रहा है, इवन 95 तक भी जाता हुआ दिख रहा है कट ऑफ। तो ये हाल है अप्रेंटिसशिप में कट ऑफ का। अगली पोस्ट मशीनिस्ट की थी, टोटल 15 सीट थी, तो इसमें 15 7 22 लगभग 22-23 कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होने चाहिए, 23 हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे भी कट ऑफ आपको ठीक ठाक देखने को मिल रहा है, 90 मतलब 80 के नीचे तो आपको बहुत मुश्किल दिख रहा है सिलेक्शन होता हुआ यहाँ पे। नेक्स्ट थी यहाँ पे फिटर की 75 पोस्ट थी, तो 75 है यहाँ पे, 1.5 अगर इसका हम लोग करते हैं तो इसमें भी 110 के ऊपर ही आपको कैंडिडेट्स यहाँ दिखने चाहिए। एंड यहाँ पे भी कट ऑफ आपकी 80 से 90 92 के बीच में गई हुई है। एंड टोटल अगर कैंडिडेट्स की बात करें तो 113 कैंडिडेट्स यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड हैं फिटर ट्रेड में। इसके बाद वेल्डर ट्रेड था, इतने ही ट्रेड की यहाँ वैकेंसी आती, 25 सीट थी, तो 25 का अगर हम करें तो यहाँ पे 37 से 38 कैंडिडेट्स होने चाहिए। वेल्डर में भी आपका कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा गया, 95% से स्टार्ट हुआ ओबीसी कैटेगरी में, अनरिजर्व में आप कह सकते हैं। एंड लास्ट अगर आप देखें, देखिए 38 कैंडिडेट्स यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड हैं और लास्ट जो कट ऑफ एसटी कैटेगरी में 79.76 है। तो कट ऑफ काफ़ी हायर साइड PLW का आपको देखने को मिल रहा है।
तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट हुए उन्हें मेल कैसे करना ये भी आपने अच्छे से समझ लिया होगा। अगर इसमें आपको कोई डाउट है, आप सेलेक्ट हुए मेल करने में आपको परेशानी आ रही, कैसे स्कैन करें क्या करें, तो उस पर आपको एक सेपरेट वीडियो हम गाइड कर देंगे अगर आप लोग कमेंट सेक्शन में यस करके लिखते हैं उस केस में। अदरवाइज़ बहुत ही सिंपल प्रोसेस से सारी चीज़ें आपको ज़रूर आनी चाहिए। फ़ोटो रिसाइज करना, मेल करना, मेल का रिप्लाई करना, चीज़ों को स्कैन करना, ये सारी चीज़ें अगर आप ITI कर रहे हो, आप कुछ भी कर रहे हो, आप बारह, पंद्रह, सोलह साल के ऊपर हो चुके हो तो आपको ये सारी चीज़ें आनी चाहिए। अगर नहीं आ रही हैं तो कहीं ना कहीं आपकी कमी है, इसको आपको दूर करना चाहिए सीख के। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में। Thank you.